इलेक्टोरल बॉन्ड इस स्कैम, इलेक्टोरल बॉन्ड एक्स्पोज मोधी, ऐसी विडियो कई लिबरांडू यूट्वर्स बना के हमें भ्रमित कर रहे हैं इलेक्टोरल बॉन्ड स्कैम, कोई एक घोटाला नहीं है, बलकि ये घोटालों का भंडार है सुप्रीम कोर्ट से बार-बार डाट खालेंगे, मगर इलेक्टोरल बॉन्ड के बारे में नहीं बताएंगे आम जनता को सिक्के का सिर्फ एक ही पहलू दिखाया जा रहा है, कि बीजेपी को सबसे ज़ादा इलेक्टोरल बॉन्ड से चंदा मिला ये यूट्यूबर्ज लिस्ट खंगाल-खंगाल के बीजेपी और मोदी के खिलाफ माहौल बनाने की कोशिश कर रहे हैं राहूल गांदी ने तो इलेक्टोरल बॉन्ड को मोदी की इंटरनेशनल हफ्ता वसूली तक बता दिया वसूली भाई की तरह ED-CBI का करते हैं दुरुपयोग ये कहना है राहूल गांदी का पिम मोदी को लेकर बस उसके बाद ये लेफ्ट लोबी और कई नोसिखिये यूट्यूबर्ज ने PIL के थुरू SBI द्वारा प्रोवाइड की गई Electoral Bond के डोनर की लिस्ट में बरस्ता चार निकालना शुरू कर दिया और मोदी को तानाशा और हफ्ता वसूली करने वाला बता दिया लेकिन उन्हें ये कौन बताए कि ये मोदी सरकार में ही हुआ है कि आप कम से कम ये तो जान पा रहे हो कि किन राजनितिक पार्टियों को चंदा कौन कैसे और कितना दे रहा है क्योंकि मोदी के आने से पहले तक तो इन राजनितिक पार्टियों ने किस से कितना चंदा लिया इसका कोई हिसाब ही नहीं है और ना ही कोई स्कीम बनाए गई थी आज कम से कम मोदी की पारदर्शी नीती की वज़े से एक लिस्ट तो है जिस पर ये सारे लिबरांडू बवाल काट रहें मैं सर्फ इतना कहना चाहरा हूँ कि सिक्के के दो पहलू होते हैं जिने जानना बेहद जरूरी है ताकि आम जनता को बेवकूफ ना बना पाएं तो चलिए इस वीडियो में आपको इलेक्टोरल बोंड के सिक्के के दूसरे पहलू को दिखाते हैं जानना चाहते हैं आप तो वीडियो को पूरा देखिएगा अब देखिए आमुद्दे हैं तीन जिने आपको समझना बेहद जरूरी है पहला मुद्दा, आहालसी जनता, काला चंदा और मजबूर राजनेतिक पार्टी हैं देखिए एक छोटे से सरपंच का चुनाव लड़ने में 5-10 लाक रुपे लग जाते हैं एक MLA का चुनाव लड़ने में 50-60 लाक रुपे और एक MP का चुनाव लड़ने में 1.5-2 करोड रुपे या कभी-कभी उससे भी जादा लग जाते हैं पर ये पैसे खर्च कैसे होते हैं देखिए इसमें कुछ पैसा तो चुनाव लड़ने माले को जिस पार्टी से लड़ रहे हैं उसे देना पड़ता है फिर मैं भी चुनाव लड़ रहा हूं मुझे वोट दो इस publicity में पैसे खर्च होते हैं और माने ना माने थोड़े बहुत पैसे इल्लीगल तरीकों में भी खर्च करने पड़ते हैं आप बुरा मत मानेगा इसमें हम जनता हैं बहुत ही शाणी आम जनता उसे तो वोट नहीं देगी जिसे वो जानती नहीं या जिसका नाम नहीं सुना हो, या जिसका भोकाल ना मचा हो, काम भले नेता ने किया हो या ना किया हो, पर भोकाल जबर्दस होना चीए, तो 90% जनता गाहे बगाहे उसी को वोट डालती है, जनता ठैरी आलसी, वो खुद से रिसर्च तो करती नहीं, कौन अच्छा है, किसने अच्छा काम किया है, इसके बारे में जनता को क्या ही लेना, और अगर कोई कैंडिडिट सिर्फ अपने काम के सहारे, बिना पबलिसिटी किये, वोट की चाह रखता है, तो वो जनता की नजर में बेउपूफ है, यानि चुनावों के इर्दगेर्द आपके जितने पोस्ट की है, मजबूरी, अब वो ये पैसा लाए कहां से, उतकी जेब से लगा दे, तो वो रिकवर कहां से करेगा, क्योंकि आजकल के महोल में गलती से भी टेबल के उपर या नीचे से रिश्वत लेते पकड़ा गया, तो राजनितिक करियर खता है, तो अब वो उसकी मजबूरी है कि वो किसी से चंदा ले और चुनाव लड़े, अब चंदा देने वाला याद तो निकले महादानी, जिसे बदले में कुछ भी नहीं चाहिए, तो तो ठीक है, लेकिन कल्यूग में ऐसे महादानी मिलेंगे कहां से, अब बसता है सिर्फ एक ही रास्ता, कि वो जिससे जनता जानती है, यानि बकवास कितनी भी कर लो, चुनाव चंदे के बिना हो नहीं सकते, और चंदा बिना फाइदे के मिलता नहीं, और इसके लिए सबसे पहले जिम्मेदार है आलसी जनता, जो अपना वोट पैसे की चमक देख के देती है, अपने विवेक से नहीं, अब दूसरा और सबसे हम है तो पुन मुद्दा, क्या इलेक्टोरल बोंड की असली सचाई से गुम्रा कर रहे हैं, लिबरांडू यूट्यूबर्स, बिले जानते हैं, देखिए साल 2018 में किंदर की बीजेपी सरकार जरूर इलेक्टोरल बोंड की स्कीम लाई थी, लेकिन ये आ पार्टी इसमें जादा से जादा पैसे लेने की कोशिश कर दी, कॉर्परेट चंदा देकर खुश थे, क्योंकि उन्हें ये पता था कि अगर उनकी पार्टी सत्ता में आ गई, तो फिर उन्हें फेवर तो करेगी ही, साल 1967 तक तो राजनितिक पार्टियों को मिलने वाली फ पैसा देने के लिए अनुमती दे दी थी, फिर साल 2003 में UPA सरकार के दोर में ये निरनल लिया गया था कि पार्टी को मिलने वाली सारी फंडिंग टेक्स फ्री होगी, जब इन सबसे कोई जादा पारदर्शिता नहीं आई, तो इसके बाद साल 2018 में जब केंदर में BJP की सरका इलेक्टोरल बॉन्ड लेकर आई, तो उनका ये मानना था कि इसके जरीए राजनितिक फंडिंग में पारदर्शिता बढ़ेगी, और बिल्कुल साव सुथरे तरीके से पार्टी को चंदा मिलेगा, वित्तमंत्री अरुन जेटली ने कहा था कि इस योजना से राजनितिक दो लेवल पर पारदर्शिता आएक, पहला चंदा देने वाले के अकाउंट में रिफलेक्ट होगा कि उसने कितने की इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदे हैं, और दूसरा राजनितिक पार्टी को भी ये बताना होगा कि उसे कुल कितना चंदा मिला, लेकिन आज इलेक्टोरल नाम पर सिर्फ प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है, साल 2018 में जब इलेक्टोरल बॉन्ड लाया गया था, तब उसे सभी पॉलिटिकल पार्टियों ने सपोर्ट किया था, लेकिन आज वही पार्टियां इसका विरोध कर रही हैं, यहीं नहीं, कुछ लोग वीडियो बना बना के बता रहे हैं कि बीजेपी को सबसे जादा यानि 50% फंडिंग मिली है, टोटल 12,000 करोड रुपे में से 6,000 करोड रुपे बीजेपी को मिले हैं, लेकिन वो लोग 2018 के पहले का डेटा नहीं दिखा रहे हैं, 2018 से 19 के बीच सिर्फ एक साल में 8,000 करोड रुपे की फंड बीजेपी को मिले हैं और बाकी 14,000 करोड रुपे विपक्षी पार्टियों को मिले हैं, इसमें भी TMC को सबसे जादा फंडिंग मिली है, जिसके बारे में ये लोग बात तक नहीं करते हैं, अब बीजेपी का तो ये भी कहना है कि साल 2000 से पहले जितनी भी सरकारे थी, वो ब किसने कितना पैसा दिया है और वो सारा पैसा कम से कम पार्टी फंड में तो जा रहा है, कई बार हवाला के जरी आने वाले पैसों का भी हिसाब नहीं रहता था, लेकिन इलेक्टोरल बोन आने के बाद इस सारे पैसे का हिसाब रखा जाता है, नवंबर 2023 में केंदर सरकार न पैसा दिया गया चंदा बैंकिंग सिस्टम से बाहर रखा जाता था और इसका कोई हिसाब नहीं होता था, जिसके चलते ऐसे चंदे से ब्लैक मनी पैदा होती है, इसी ब्लैक मनी को खतम करने के लिए बीजेपी, इलेक्टोरल बोन्ड स्कीम लाई थी, यह है असली सचाई, जो यह लिबरांडू यूट्यूबर्स आपको कभी नहीं बताएंगे। पार्टी को 134 करोड रुपे चंदे के तोर पे दिये थे। ताकि इसके बदले 1993 के दिल्ली बम धमाके के आरोपी दिविंदर पाल सिंग भुलर को रिहा करवाया जा सकी। पर सोचने वाली बात यह है कि इतने गंबीर आरोप लगने के बाद भी आम आदमी पार्टी ने इ कई बार यह रोप लगाये जाते हैं कि उन्हें अमेरिकन अरफपती जोर्ज सोरोस का चंदा मिलता है और सोरोस कम से कम भारत के हित में तो काम नहीं करते हैं। पार्टी चुन्नी है जो देश हित के लिए चंदा लेती है और उसका पूरा हिसाब रखती है। ना कि ऐसी पार्टी को जो देश विरोधी लोगों से चंदा लेकर देश के खिलाफी काम करती है। रखिए कि देश है तो हम हैं। इसलिए गुमरा मत होईए और इस वीडियो को उन लोगों के साथ शेर करिए जो इन सो कोल्ड लेफ्टिस्ट यूट्यूबर से परभावित होके देश का भला चाने वाले लोगों के खिलाफ ही हो गए है। जागिये और लोगों को भी जग मत होूँ चाहिए?